नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। पहले एक पन्ने का इस्तीफा, फिर फोन स्विच ऑफ और कांग्रेस में शामिल दिग्गज आदिवासी नेता नंदकुमार साय के 12 घंटे की सियासी गतिविधियों ने छत्तीसगढ़ में बीजेपी को तगड़ा झटका दे दिया। जी हां, हमने आपको पहले भी बताया किस तरीके से नंद कुमार कांग्रेस में शामिल हो गए और बीजेपी को झटका दे गए। आज आप साफ तौर पर देखेंगे कि बीजेपी के लिए नंद कुमार की क्या कीमत है, जो कि नंद कुमार ने यूं अचानक बीजेपी को क्यों झटका दे दिया। आपको बता दें कि यह झटका इसलिए भी बड़ा है क्योंकि छत्तीसगढ़ में इसी साल के अंत में विधानसभा का चुनाव प्रस्तावित होने वाला है। नंदकुमार साय की पहचान संयुक्त मध्य प्रदेश और बाद में छत्तीसगढ़ में बीजेपी के सबसे बड़े आदिवासी नेता के रूप में रही है, हमेशा रही है। साय तीन बार विधानसभा के सदस्य हैं, तीन बार लोकसभा और दो बार राज्यसभा के सदस्य रहे हैं। छत्तीसगढ़ बनने के बाद साय विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष भी बने थे। साय के बीजेपी छोड़ने और कांग्रेस में शामिल होने की घटना ने रायपुर में बीजेपी के भीतर सब कुछ ठीक नहीं होने का साफ संदेश भी दे दिया है। आपको बता दें कि वही सवाल खड़ा होता है कि नंदकुमार साय बीजेपी के लिए क्यों जरूरी है। ऐसे में आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि साय के जाने से नुकसान बीजेपी को ही होना है। जनवरी में विष्णुदेव साय को अध्यक्ष पद से हटाकर बीजेपी पहले ही आदिवासियों की नाराजगी झेल रही थी और नंद कुमार के जाने से बड़े नुकसान की आशंका भी जताई जा रही है अब, इसलिए बीजेपी के नेताओं ने चुप्पी साध ली है। बड़े नेता अभी भी उनके वापस आने की बात कर रहे हैं। हालांकि साय ने स्पष्ट कर दिया कि वे अब कांग्रेस में ही आगे की राजनीति करेंगे। साय की गिनती छत्तीसगढ़ में बीजेपी के संस्थापक नेताओं में होती है। सरगुजा और बिलासपुर संभाग में उनकी मजबूत पकड़ है। इसके अलावा आदिवासियों में भी उनकी लोकप्रियता काफी है। बिलासपुर और सरगुजा में विधानसभा की करीब तीस सीटें हैं। छत्तीसगढ़ में जीत के बावजूद कांग्रेस पिछले चुनाव में बिलासपुर में पिछड़ गई थी। साय के जरिए इन क्षेत्रों में कांग्रेस दबदबा हासिल करने की पूरी कोशिश करेगी। उधर महेंद्र कर्मा के निधन के और अजीत जोगी के कांग्रेस छोड़ने के बाद पार्टी में कोई बड़ा आदिवासी चेहरा नहीं बचा था। साय के जरिए इसे भरने की पूरी कोशिश की जाएगी। छत्तीसगढ़ में आपको बता दें कि बत्तीस फीसदी आदिवासी वोटर्स हैं। राज्य की उनतीस सीटें आदिवासी माननीयों के लिए रिजर्व हैं। दो हज़ार अठारह के चुनाव में उनतीस में से करीब उन्नीस सीटों पर कांग्रेस ने जीत दर्ज की थी। इस बार कांग्रेस क्लीन स्वीप की तैयारी कर रही है। साय को छत्तीसगढ़ कांग्रेस में बड़ी जिम्मेदारी दिए जाने की अटकलें भी लगाई जा रही हैं। विधानसभा के साथ ही लोकसभा की भी दो सीटों पर भी फर्क पड़ेगा इससे।
साय रायगढ़ और सरगुजा से सांसद रह चुके हैं और दोनों सीटें अभी भी बीजेपी के पास हैं। ऐसे में आप सोच सकते हैं कि साय का बीजेपी के लिए किस तरीके से एक जरूरत, एक वैल्यू नजर आती है। ऐसे में बीजेपी का को छोड़ जाना कितना बड़ा नुकसान बीजेपी के लिए हो सकता है। और साफ तौर पर अब बीजेपी इस पर क्या एक्शन लेती है, क्या वो नंदकुमार साय को वापस लाने की कोशिश में जुट जाती है या फिर साय को कांग्रेस को छोड़कर अब कांग्रेस की काया ही पलटने वाली है। तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।